नमस्कार, मैं हूं आंचल और आप देख रहे हैं db live. अनुच्छेद 370 पर Supreme Court ने फैसला देते हुए Modi Sarkar की मुश्किलें भी बढ़ा दी हैं, जिसके बाद कांग्रेस समेत कई विपक्षी दलों ने Modi Sarkar को चुनौती दे दी है। कैसे Supreme Court ने चुनाव आयोग को फैसला देकर Modi Sarkar की मुश्किलें बढ़ाई हैं, आपको विस्तार से बताते हैं। दरअसल Modi Sarkar ये दावा करती आ रही है कि कश्मीर से जब से अनुच्छेद 370 हटा है, कश्मीर की स्थिति बेहतर हो गई है। अनुच्छेद 370 हटने से कश्मीर में शांति बहाल हुई है, लेकिन Modi Sarkar के इस दावे पर सवाल उठता ही रहा है कि जब कश्मीर में स्थिति बेहतर है तो फिर चुनाव क्यों नहीं कराए जा रहे। Modi Sarkar पर सवाल ये उठता आ रहा है कि Modi Sarkar के मुताबिक 2019 से पहले कश्मीर की स्थिति बेहतर नहीं थी, लेकिन तब भी वहां पर चुनाव हुए। लेकिन अब जब वो स्थिति बेहतर होने का दावा कर रही है, एक भी पत्थर ना उठने की बात कर रही है, तो Modi Sarkar चुनाव क्यों नहीं करवा रही है? आखिर किस बात का डर है Modi Sarkar को? जब कर्नाटक चुनाव के साथ कश्मीर विधानसभा चुनाव कराने की बात चल रही थी और चुनाव आयोग ने भी यह साफ कर दिया था कि हम चुनाव के लिए तैयार हैं, तो फिर चुनाव क्यों नहीं कराए गए? जब कर्नाटक चुनाव के साथ कश्मीर के चुनाव नहीं हुए तो उसके बाद आसार ये थे कि हाल में ही बीते पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव के साथ कश्मीर का भी चुनाव हो सकता है, लेकिन चुनाव तब भी नहीं कराए गए। यहां तक कि लोकसभा चुनाव के साथ भी कश्मीर विधानसभा के चुनाव की कोई तैयारी नहीं दिख रही है। लेकिन अब इस पर Supreme Court ने बड़ा फैसला सुना दिया है, जिसके बाद विपक्षी दलों ने Modi Sarkar को घेर लिया है। दरअसल जम्मू कश्मीर से संविधान के अनुच्छेद 370 के प्रावधानों को निरस्त करने के केंद्र सरकार के 2019 के फैसले के खिलाफ दाखिल याचिकाओं पर Supreme Court ने सोमवार को फैसला सुनाया। इस फैसले के दौरान chief justice of India D Y Chandrachud ने चुनाव आयोग को भी निर्देश जारी कर दिया कि वो 30 दिसंबर 2024 तक जम्मू कश्मीर विधानसभा के चुनाव कराएं। अब जैसे ही Supreme Court ने यह आदेश सुनाया, उसके बाद कांग्रेस नेता अधीर रंजन के साथ साथ कई विपक्षी दल के नेता ने Modi Sarkar को बड़ी चुनौती दे दी और Modi Sarkar को घेर लिया। Adhir Ranjan Chowdhury ने क्या कुछ कहा, चलिए सबसे पहले आपको सुनाते हैं, सुनिए।
370 जब से ये देश में हमारे संविधान में शामिल हुई थी, उसी समय से ये टेम्पोररी के आधार पे हुई, ये टेम्पोररी एडहॉक मेजर। लेकिन उस समय ये 370 दिए गए थे, इसके पीछे जो कारण वो भी बताए गए थे। लेकिन सदन के अंदर बार बार हम ये गुहार लगाते आते थे कि इस एक स्टेट को अब भंग करके यूनियन टेरिटरी बना दिए तो स्टेट की मर्यादा कब वापस जाएगी। ये कुछ दिन पहले भी सदन के अंदर ये मुद्दा हम लोग उठाए, ठीक है। और ये सदन के अंदर हमारे अमित शाह जी ये कह रहे थे बड़े जोर शोर से सीना ठोक के, हम पीओ को कब्जे में लाएंगे। अभी बताए कब पीओ को कब्जे में लाएंगे? ये चुनाव तो आते जाते रहेंगे, कम से कम इस चुनाव के पहले तो पीए को तो कब्जे में लाया करो।
तो आपने सुना कांग्रेस नेता Adhir Ranjan Chowdhury को, उन्होंने साफ तौर पर यहां पर सवाल खड़ा किया कि आखिर चुनाव क्यों नहीं कराए जा रहे। लोकतंत्र की बात Modi Sarkar जो करती आ रही है, स्थिति बेहतर होने की बात करती आ रही है, जब समानता की बात कर रही है तो कश्मीर में चुनाव क्यों नहीं कराए जा रहे, वहां के लोकतंत्र का गला क्यों घोटा जा रहा है। इस तरह के सवाल लगातार Modi Sarkar से पूछे जा रहे हैं। वहीं पहले भी Modi Sarkar को कश्मीर में चुनाव कराने को लेकर घेरा जा चुका है। विपक्षी नेता लगातार सवाल करते आए हैं कि आखिर चार साल में कश्मीर की स्थिति क्यों नहीं बेहतर कर पाई Modi Sarkar. अगर वो ये दावा कर रही है कि उसने कश्मीर की स्थिति बेहतर कर दी है तो फिर चुनाव क्यों नहीं करवा पा रही। कश्मीरी नेता Farooq Abdullah ने भी Modi Sarkar को चुनौती देते हुए सवाल किया था कि जम्मू कश्मीर में चुनाव क्यों नहीं हो रहे हैं। इसके साथ ही उन्होंने क्या कुछ आगे कहा था, सबसे पहले वो आपको सुनाते हैं और उसके बाद खबर में आगे बढ़ते हैं। सुनिए Farooq Abdullah का बयान।
सवाल इस बात है, जनता ने वोट दिया और चार पांच राज्यों में इलेक्शन हो गए। जहां तक जम्मू कश्मीर का सवाल है, वहां आज तक भी इलेक्शन नहीं हो रहे, छह सात साल हो गए। क्या वजह है? हम लोग भी तो इस भारत का हिस्सा है, हम लोगों के साथ भी इंसाफ होना चाहिए। बाकी जीत और हार होती रहती है, हम लोगों को हार से भी सीखना चाहिए और जिनने जीता है उससे भी सीखना चाहिए कि भारत को एक रखना है, भारत सबके लिए है और भारत को मजबूत करना हम सबका काम है।
तो आपने सुना जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री Farooq Abdullah का बयान, किस तरीके से उन्होंने सवाल खड़ा किया कश्मीर को लेकर और ये कहा कि चुनाव आखिर क्यों नहीं कराए जा रहे। छह सात साल हो गए लेकिन चुनाव नहीं हुए हैं। वहीं सदन में भी कांग्रेस सांसद Adhir Ranjan Chowdhury इस मुद्दे को उठा चुके हैं। जब गृह मंत्री अमित शाह ने पीओके पर दावा ठोकते हुए बयान दिया था, उसके बाद भी लगातार सवाल इस पर खड़ा होता आ रहा है। सदन में Adhir Ranjan Chowdhury ने किस तरीके से सवाल खड़ा किया था चुनाव को लेकर, चलिए आपको दिखाते हैं।
सेवन परसेंट सर, इसीलिए कहता हूं कि सदन के अंदर हां को ना और ना को हां करने में आप लोग को माहिर, आप जरूर मानते हैं कभी कभी सफेद को काला, काले को सफेद करने में आप लोगों की बड़ी बड़ी स्किल है, बड़ी चतुरता है, लेकिन असलियत तो यहां बता दिए हैं। देखिए, एक चुनाव में हम लोग, आप लोग जीते हैं, इसका मतलब ये नहीं दुनिया जीत लिए हैं। आम लोगों की वोट किसी की जेब के अंदर कोई फिक्स डिपॉजिट नहीं है।
जेब के अंदर फिक्स डिपॉजिट नहीं है आम लोगों की वोट, ये मान के चलिए। आज जीत हुआ इसका मतलब ये नहीं कि कल आपको जीत सुनिश्चित है, ये मान के चलिए। ज्यादा ज्यादा अहंकारी मत बनो, ये अहंकार आप लोगों को फिर धूल चटने में मजबूर करेगी। ये जो ये जो ये जो अपने दो ने दो जो विधा के लाए हैं, इसमें एक बड़ा चतुरता है। जम्मू में ज्यादा सुविधा दिया करो, कश्मीर में सुविधा को कटौती करो और सारे पॉपुलेशन के अंदर एक भेदभाव पैदा करो, यही तो है ना आपका मकसद। आप 35 ए तो हटा दिए, लेकिन डोमिसाइल लॉ के लिए जम्मू में भी मांग उठ रहे हैं, लद्दाख में भी मांग उठ रहे हैं, इसके लिए कोई जवाब आपके पास है? इसीलिए मैं कहता हूं कि ये जो बिल आप लाए हैं, हमें इसमें कोई आपत्ति नहीं है, आप ला सकते, लोगों को सुविधा जरूर दे दीजिए, लेकिन असलियत को छुपाना नहीं। असलियत को छुपाते अगर रहोगे तो मतलब आज नहीं तो कल देश आपको जरूर एक कहेंगे कि ये हमें धोखा दिए हैं। तो हम इसलिए ये बात रखते हैं। और अमित शाह जी जो कहे हैं कि जवाहरलाल नेहरू और कश्मीर के मुद्दे पे सारे दिन एक दिन चर्चा होना जरूरी है, ये मैं ये पेशकश किए हैं, वो मान लिए हैं। चलिए एक दिन दिन भर ये चर्चा हो, कौन क्या कैसे।
तो आपने सुना Adhir Ranjan Chowdhury किस तरीके से सदन में इस पर सवाल खड़ा कर रहे थे। Modi Sarkar को विपक्षी नेता लगातार इस मुद्दे को लेकर घेर रहे हैं और अब जब चुनाव आयोग पर भी सवाल खड़े हो गए हैं और चुनाव आयोग से 30 सितंबर से पहले चुनाव कराने का आदेश Supreme Court ने दे दिया है और निर्देश जो है Supreme Court की तरफ से जारी कर दिया गया है, तो कहीं ना कहीं Modi Sarkar घिरती हुई नजर आ रही है, क्योंकि जो लोकसभा चुनाव है उसके साथ भी चुनाव कराने की कोई तैयारी नहीं दिख रही थी, जिस पर विपक्षी दल लगातार सवाल कर रहे हैं कि जम्मू कश्मीर में कब होगा चुनाव, विधानसभा चुनाव क्यों नहीं कराए जा रहे। इन तमाम सवालों के जो जवाब हैं वो अभी तक नहीं मिले हैं। देखना यह होगा कि जब लगातार इस पर सवाल खड़ा हो रहा है और जब अब Supreme Court ने भी इस पर निर्देश दे दिए हैं, तो क्या कुछ इस पर Modi Sarkar और चुनाव आयोग का फैसला आता है, देखना दिलचस्प होगा। देखते रहिए dblive, मैं आंचल।